आप सभी को gyaneshwar sir service classes के चैनल पर स्वागत है। मैं पिछले कई वीडियोज़ में आप सभी से जुड़ा हुआ हूँ और टॉपिक्स वाइज कोशिश कर रहा हूँ कि हर चैप्टर से कुछ ऑथेंटिक पॉइंट्स को डील करूँ, ताकि आने वाले नियर फ्यूचर में जो भी एग्ज़ाम है, जैसे एनटीपीसी का सेकेंड टायर होना है मई में, और फिर नियर फ्यूचर में बिहार दरोगा मेंस का भी होना है एग्ज़ाम, तो उन सभी चैप्टर, उन सभी एग्ज़ाम के लिए आपको कुछ वैसा पॉइंट्स दे दूं, कुछ वैसे टॉपिक्स पे डिस्कस कर दूं, ताकि मेरे समझ से वो आपका गेस क्वेश्चन होगा, बल्कि पूरे उम्मीद के साथ मैं कह सकता हूं कि इन सभी चैप्टर से आपका क्वेश्चन आना ही आना है। ये छोटे-छोटे पॉइंट्स पे भी कई सारे क्वेश्चन आप डील कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं मैथ्स के एक चैप्टर percentage के तहत कुछ डिस्कस कर रहा हूँ। प्रतिशत, देखिए जो भी शब्द दिया हुआ है ना, उसका डिफिनेशन जानना जरूरी होता है। प्रतिशत को आप, प्रति का मतलब आमतौर पे बटा बोलते हैं, डिवाइड बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कोई सामान आप खरीद रहे हैं और वो वजन के हिसाब से आप खरीद रहे हैं, तो आप कहते हैं ना कि इतना रुपये प्रति किलोग्राम, प्रति किलोग्राम मानी इतना रुपया में इतना ग्राम, इतना एक किलोग्राम, दो किलोग्राम वगैरह। प्रति का मतलब क्या हो गया? भाग देना, यानी प्रति का मतलब है भाग देना, डिवाइडेड। और शत का मतलब होता है सौ, शत का मतलब है सौ, यानी सौ से भाग देना क्या कहलाया? प्रतिशत कहलाया। देखिए प्रतिशत का जो सिंबल भी है ना, प्रतिशत का सिंबल जो ऐसे ऐसे है, ये आप समझिए, ये, ये जो दो जीरो दिया हुआ है, एक्चुअली वो दो जीरो क्या है, एक सौ के बराबर है। और ये जो आप लाइन दे रहे हैं प्रति का, ये हो गया भाग के रूप में, यानी प्रतिशत का डिफिनेशन हो गया, प्रतिशत का अर्थ हो गया सौ से भाग देना।
सपोज कीजिए कोई सब, कोई संख्या दे दी जाए और उसके बाद से प्रतिशत सिंबल दे दिया जाए, तो वह प्रतिशत सिंबल के जगह पे आप सौ से भाग लिख सकते हैं, सौ से भाग दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक छोटा सा example, twelve percent of thirteen is equal to what है, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। तो देखिए ट्वेल्व percentage, percentage के जगह पे क्या कर देंगे, भाग आ सौ कर लेंगे। ऑफ का मतलब क्या होता है, गुना, गुने तेरह कर लेंगे। तो देखिए भाग में सौ है तो सौ से क्या भाग देना है, दो अंक पहले दशमलव दे देंगे, हो गया क्लियर। जैसे सौ बटा सौ है यदि तो वन हुआ ना, तो सौ में यदि वन जीरो जीरो है तो जीरो जीरो के पहले आप डेसिमल दे दिए तो वन ही बचा ना। यानी फिर से आप बोल सकते हैं कि percentage साइन जिस संख्या के बाद लगा हो तो percentage साइन को हटा दें और उसके बदले उस संख्या के दो अंक पहले दशमलव दे दें। That is the difination of percentage. Clear. जैसे मान लीजिए हमने ये क्वेश्चन लिया तो बारह परसेंट ऑफ तेरह है, थर्टीन है, तो देखिए फिर से लिखते हैं, ऑफ का मतलब क्या हो गया, गुना, और बारह परसेंट है तो बारह बटा सौ। तो देखिए बारह बटा सौ को शॉर्ट में मत कीजिए, बेहतर है बटा में सौ रहने दीजिए। बटा में यदि सौ है तो उससे एक फ़ायदा ये होगा कि जो प्रोडक्ट आएगा ना उसके दो अंक पहले दशमलव दे दीजिएगा। तो पहले क्या काम करना है, क्योंकि बारह गुने तेरह बराबर क्या हो गया, वन फिफ्टी सिक्स। अब देखिए वन फिफ्टी सिक्स में दो अंक पहले छः और पाँच के पहले डेसिमल दे दीजिए, हो गया सॉल्व। इसलिए आंसर हो गया one point five six. Clear. तो percentage सिंबल की जगह पे हमें क्या कर देना है, तो जिस संख्या के साथ percentage साइन लगा हुआ है उसके दो अंक पहले डेसिमल दे देना है। शॉर्ट में यही सोचना है। अब कभी-कभी कुछ स्टूडेंट ये सोच लेते हैं कि यदि हंड्रेड परसेंट है तो सौ रुपया के बराबर ही होगा। ऐसा नहीं है। हंड्रेड परसेंट का मतलब है, हंड्रेड का मतलब हो गया सेंट, सौ, सेंट परसेंट, यानी सौ में सौ, यानी एक के बराबर। तो आपके पास जो कुछ भी है, जिसको आप चाहें तो मूल धन कह सकते हैं। मूल मतलब अपना, धन मतलब राशि। तो अपने आप में जो कुछ भी आपके पास है वह हंड्रेड परसेंट कहलाता है। तो फिर से हंड्रेड परसेंट का डिफिनेशन लिखिए। हंड्रेड परसेंट का अर्थ हो गया आपके पास जो कुछ भी है उसे हंड्रेड परसेंट कहते हैं। जो कुछ भी है इसका मतलब क्या हो गया, मूल धन। मूल मतलब अपना धन। वो अपना धन कॉस्ट प्राइस के रूप में भी हो सकता है। जो भी क्रय मूल्य है वो भी अपने आप में क्या है, हंड्रेड परसेंट है। तो मूलधन को या वास्तविक संख्या को, वास्तविक मान को, इसलिए वास्तविक, वास्तविक मान, वास्तविक वैल्यू इसका टू क्या कहलाएगा, हंड्रेड परसेंट कहलाएगा। जैसे मान लीजिए कहा जाए कि किसी शहर की जनसंख्या पाँच हजार है, तो वो पाँच हजार अपने आप में कितना परसेंट हुआ, हंड्रेड परसेंट हुआ। ये मत सोच बोल दीजिएगा कि पाँच हज़ार परसेंट हो गया। बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भी कर लेते हैं। तो ऐसा नहीं, जो कुछ भी है उसकी वैल्यू अपने आप में हंड्रेड परसेंट है। That is clear. चलते हैं इस पर कुछ क्वेश्चन लेते हैं। मान लीजिए जैसे अभी हमने बोला कि किसी शहर की जनसंख्या इतना हज़ार है, तो उसमें यदि दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, एक्स परसेंट वृद्धि हो जाएगी तो वृद्धि के लिए प्लस साइन लेना है और कमी हो जाए तो उसमें माइनस साइन लेना है। तो चलिए percentage के तहत एक बात हो गया कि वास्तविक मान को हंड्रेड परसेंट कहना है और वृद्धि प्रतिशत हो तो उसे प्लस के रूप में इंडिकेट करना है, कमी प्रतिशत हो तो माइनस के रूप में इंडिकेट करना है। अब बताइए वृद्धि हो गया वास्तविक से तो हंड्रेड प्लस हो गया, कमी हो गया तो हंड्रेड माइनस हो गया। इसलिए यदि वृद्धि प्रतिशत हो तो उसको हंड्रेड प्लस वृद्धि प्रतिशत के रूप में व्यक्त करेंगे और कमी हो गया तो हंड्रेड माइनस कमी प्रतिशत के रूप में व्यक्त करेंगे।
ठीक है, अब चलते हैं, एक छोटा सा इसमें क्वेश्चन लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति के आय में, यदि किसी व्यक्ति के आय में, व्यक्ति के आय में, इनकम में दस परसेंट वृद्धि होने से उसकी आय सोलह हज़ार पाँच सौ रुपया हो जाती है, सोलह हज़ार पाँच सौ रुपया हो जाती है, तो बीस परसेंट की वृद्धि होने पर, की वृद्धि होने पर उसकी आय कितनी होती, उसकी आय कितनी हो जाएगी। ठीक है, बड़ी सिंपल सा क्वेश्चन है। तो देखिए, ये मत सोच लीजिएगा कि दस परसेंट बराबर उतना दे दिया गया तो बीस परसेंट बराबर कितना, तो उसका दुगना मत कर दीजिएगा। दस परसेंट वृद्धि हो गई तो पहले अपने आप में तो वास्तविक उसका हंड्रेड था ही, उसमें दस बढ़ गया तो कितना हो गया, एक सौ दस हो गया। तो सॉल्व ऐसे करना है। देखिए, यदि हम डिटेल में बात करते, चूँकि वास्तविक आय या प्रारंभिक आय, वास्तविक लिखिए या प्रारंभिक लिखिए, बराबर हंड्रेड परसेंट, तो दस परसेंट वृद्धि, दस परसेंट वृद्धि के बाद वृद्धि शब्द है तो प्लस लिखना है, के बाद आय बराबर हो गया हंड्रेड प्लस टेन यानी हंड्रेड टेन परसेंट, और ये आपने दे रखा है कितना, सोलह हजार पाँच सौ रुपया। ठीक है, अब पूछा जा रहा है कि यदि बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती, इसलिए बीस परसेंट वृद्धि के बाद आय हो जाएगा हंड्रेड प्लस बीस परसेंट बराबर एक सौ बीस परसेंट, तो कितना होगा, यही आपका क्वेश्चन है। देखिए इतना तो लफ्ज़ों में समझाने के व्यू से हमने लिख दिया, आप शॉर्ट में आप डायरेक्ट लिख सकते थे, शॉर्ट में एक सौ बीस गुने पंद्रह हज़ार छः सौ बटा एक सौ दस, यानी एक सौ दस बराबर इतना तो एक सौ बीस बराबर कितना, यही तो निकालना था। तो आप समझाने के व्यू से हमने इतना डिस्कस कर लिया, इतना कहानी दे दी, अदरवाइज आप इस तरह से भी सॉल्व कर लेते। ठीक है, तो ग्यारह से आप काटते ही इसको तो सोलह बार कटेगा कि पंद्रह बार कटेगा, ग्यारह से तो कटेगा नहीं, तो एग्जैक्ट तो नहीं निकल पाएगा। सॉरी हमने गलती किया, वन फाइव सिक्स ने one six five, sorry one six five, तो ये तो कट जाएगा आप पंद्रह बार, तो इसको पंद्रह बार काटेंगे। देखिए जीरो जीरो पर ध्यान भी नहीं देना चाहिए, बाद में ऑलरेडी कंफर्म हो जाएगा। फिर भी यदि इसमें एक जीरो है, इसमें दो जीरो, तो एक रख लिए। अब बारह गुने पंद्रह कर लेंगे तो एक सौ अस्सी आ गया, यानी अठारह हज़ार आ गया आंसर। ठीक है, तो आप शॉर्ट में भी बना सकते थे या डिटेल में ऐसे है तो आप इसे लिखिएगा वन ट्वेंटी गुने one six five zero zero by one ten, same चीज़ आ गया। सॉल्व करने पर अठारह हज़ार आ गया। मेनली आपको यहाँ पर ये ध्यान देना है, टेन परसेंट वृद्धि हो गई तो वास्तविक में टेन परसेंट बढ़ गया, तो हंड्रेड पहले था वास्तविक, तो अब बढ़ के एक सौ दस परसेंट हो गया, ये ध्यान देना है। चलते हैं इसमें छोटी सी बात और सोचते हैं कि यदि दस परसेंट पहले बढ़ गया, फिर यदि दोबारा उसमें और वृद्धि हो जाती, मान लीजिए दस परसेंट और हो जाती, तो फिर टोटल कितना परसेंट बढ़ गया।
तो ये एक सौ पहले था, दस बढ़ गया तो फिर एक सौ दस हो गया, अब उसमें फिर दस, तो एक सौ दस का दस कितना हो गया, ग्यारह के बराबर। तो पहले दस बढ़ा फिर ग्यारह बढ़ गया, तो हो गया टोटल कितना, इक्कीस बढ़ गया ना। तो चलिए इसके लिए एक छोटा सा पॉइंट्स लिख देते हैं। यदि दो क्रमागत सक्सेसिव, दो क्रमागत, दो क्रमागत, क्रमागत का मतलब हो गया सक्सेसिव, माने पहले जो बढ़ा फिर उसमें एक्स्ट्रा और ऐड करना है, तो जो बढ़ गया उस पर उतना परसेंट, ना कि वास्तविक में। दो क्रमागत वृद्धि प्रतिशत माना कि एक्स परसेंट एवं वाई परसेंट हो, हो तो समतुल्य यानी इक्विवेलेंट। देखिए यहाँ पर चूंकि वृद्धि शब्द ही है इसलिए वृद्धि लिखेंगे फाइनली, समतुल्य वृद्धि प्रतिशत बराबर एक्स प्लस वाई। देखिए एक्स और वाई तो दो आपस में आप जोड़ लिए, लेकिन जो पहले एक्स परसेंट बढ़ गया उस पर भी एक्स्ट्रा वाई परसेंट और ऐड होगा। जो पहले एक्स बढ़ गया उस पर भी वाई परसेंट एक्स्ट्रा ऐड होगा, यानी एक्स का वाई परसेंट, तो का का मतलब क्या होता है, गुना, एक्स वाई हो गया, परसेंट तो यानी बटा सौ, परसेंट को बोलते हैं ना बटा सौ। तो ये हो गया, जो कैलकुलेशन करके आएगा वो टोटल इंक्रीमेंट के रूप में, वृद्धि के रूप में कहलाएगा। अब मन में ये होता होगा कि केवल वृद्धि ही होगी, कमी नहीं हो सकती है। तो अभी हमने दे दिया था कि वृद्धि के लिए कौन सा साइन लेना है, प्लस, और कमी के लिए माइनस। तो जहाँ कहीं भी कमी दे दी जाए, घटा दे दी जाए, बर्बादी दे दी जाए, बट्टा दे दी जाए, छूट दे दी जाए इत्यादि, तो उसके लिए माइनस साइन यूज करेंगे। जहाँ वृद्धि हो या वृद्धि के समतुल्य शब्द हो, जैसे ब्याज, आय, में वृद्धि, जनसंख्या में वृद्धि, ब्याज प्राप्त होना, लाभ मिलना, ये सभी क्या है? प्लस का साइन है। तो लाभ के लिए, ब्याज के लिए, वृद्धि के लिए प्लस साइन यूज करेंगे, जबकि हानि, घटा, बट्टा, लॉस, डिस्काउंट इत्यादि के लिए माइनस साइन का यूज करेंगे। चलते हैं इस छोटे से फॉन्ट पे एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति के आय में, किसी व्यक्ति के आय में पिछले दो वर्षों के दौरान, पिछले दो वर्षों के दौरान क्रमशः टेन परसेंट एवं बीस परसेंट की वृद्धि हुई हो तो इन दो वर्षों में उसके आय में कुल कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? चलते हैं इस फार्मूला पे चलते हैं। और यदि मान लीजिए थोड़ी देर के लिए फार्मूला नहीं याद रहा तो कोई बड़ी बात नहीं है। आप मान लीजिए कि आपके पास सौ रुपया है, उसमें एक साल के बाद दस परसेंट बढ़ गया तो एक सौ पहले दस परसेंट बढ़ गया तो एक सौ रुपया दस परसेंट बढ़ के कितना हो गया, एक सौ दस हो गया। अब एक सौ दस में फिर बीस परसेंट बढ़ गया ना, तो एक सौ दस था सेकेंड ईयर एक साल के बाद, फिर उसमें बीस परसेंट बढ़ गया, तो एक सौ दस में फिर बीस परसेंट बढ़ा देंगे, तो एक सौ दस के लिए बीस कितना हो गया, बाईस के बराबर, ग्यारह गुने दो करेंगे ना बाईस, बाईस हो जाएगा। तो एक सौ दस था पहले, फिर बाईस और बढ़ गया तो एक सौ बत्तीस हो गया। तो जो सौ रुपया था वो बढ़ के कितना हो गया, एक सौ बत्तीस हो गया। तो बढ़ा कितना, बत्तीस, सौ में बत्तीस यानी बत्तीस परसेंट बढ़ गया। तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। फिर भी यदि इस फॉर्मूला को अप्लाई कर लें तो क्या हो जाएगा, दस प्लस बीस प्लस दस गुने बीस बाई हंड्रेड। देखिए दस और बीस तो जनरली वे में दस और बीस लग रहा है ना, लेकिन जो पहले बार जो दस परसेंट बढ़ा उस पर भी एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा यानी प्लस दस का भी बीस परसेंट एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा। ये कहानी है, दस का का, का मतलब गुना बीस परसेंट बीस बटा सौ एक्स्ट्रा ऐड हो जाना है। यानी इसे सॉल्व की आपने तो देखिए दो जीरो ये इससे कट गया, दस और बीस मिलके कितना हुआ तीस, और दो गुने एक कितना हो गया दो, तो टोटल कितने हो गए बत्तीस, तो बत्तीस परसेंट आंसर हो गया। चलिए इसी पे आधारित अभी जैसे बोले कि वृद्धि के लिए प्लस लेना है और कमी के लिए माइनस, तो इसको फॉलो करते हुए एक क्वेश्चन ले लेते हैं। यदि किसी शहर की जनसंख्या की जनसंख्या में पहले वर्ष तीस प्रतिशत की वृद्धि होती है, लेकिन लेकिन दूसरे वर्ष बीस प्रतिशत की कमी हो जाती है। तो इन दो वर्षों में उस शहर की जनसंख्या पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखिए, एक जगह तीस परसेंट की वृद्धि दिया हुआ है, जबकि नेक्स्ट ईयर में ट्वेंटी परसेंट की कमी दिया हुआ है। तो कमी के लिए साइन क्या लेंगे? माइनस, और वृद्धि के लिए प्लस। फार्मूला तो वही है। जैसे मान लीजिए, फिर से हम बात करें, यदि हम फार्मूला लिखते हैं x plus y plus x y by hundred, तो देखिए y जो है प्लस नहीं होके माइनस हो गया। तो ऐसा करें, y के जगह पे माइनस वाई लिख लेंगे और x plus है तो प्लस रहने दिए, और ये प्लस x और y के जगह पे क्या लिखना है? माइनस, ऐसे कर लेंगे। तो इस तरह से आप इसे एक नए रूप में कर सकते हैं, x minus y minus x y by hundred percent. ठीक है, इस तरह से व्यक्त कर लीजिए। देख रहे हैं ना, जहां भी y है चूंकि कमी का सेंस लिए तो माइनस कर देना। मेजर फार्मूला तो है ही है जरूर, लेकिन प्लस साइन किसके कारण दिए? वृद्धि के कारण ना। तो जहां भी कमी आ जाए तो जो प्लस वाई दिए उसके जगह पे माइनस वाई कर लिए, जहां जहां y है उसको साइन माइनस में कर दिए, तो हो गया, इस पे भी बन गया। तो इसके लिए डरना नहीं है कि वृद्धि और कमी यदि मिक्स्ड हो गया तो डर लगे ना। जैसे मान लीजिए आपके पास सौ रुपया है और बढ़ के तीस परसेंट बढ़ के हो गया एक सौ तीस रुपया, और उसमें फिर बाद में जाके बीस परसेंट कमी हो गई, तो एक सौ तीस का बीस यानी तेरह दूना छब्बीस, छब्बीस कम गया तो एक सौ तीस हो गया था, फिर छब्बीस कम गया तो कितना रह गया, एक सौ चार हो गया।
तो जो सौ था एक सौ चार हो गया, फिर भी चार परसेंट की वृद्धि हुई ना। तो ये इस थॉट को लेके भी आप सॉल्व कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसे एग्जाम्पल या ऐसे ट्रिक्स के चक्कर में स्टूडेंट गलत भी कर लेते हैं। तो आप अपने आप को ऑलवेज दिमाग में ये लेके चलना है कि जो भी वास्तविक वैल्यू है, जो भी वास्तविक वैल्यू है, चाहे वो आय के रूप में हो, जनसंख्या के रूप में हो, लंबाई के रूप में हो, चौड़ाई के रूप में हो, एरिया निकालना हो, वगैरह वगैरह, बहुत सारे क्वेश्चन इसमें क्रिएट होगा। तो अपने आप में क्या है, हंड्रेड परसेंट है, यही माइंड में लेके चलना है। तो आंसर तो हम लोग खुद बोल चुके हैं पहले, कितना परसेंट, फोर परसेंट। फिर भी चलते हैं इस फार्मूला के तहत इसको सेट कर लेते हैं। तो एक्स का वैल्यू तीस लिख लीजिए, वाई का वैल्यू बीस माइनस तीस गुने बीस बाई हंड्रेड। तो देखिए तीस से बीस पहले घटा लिए तो दस बचा, और देखिए ये दो जीरो आप काट दीजिए तो तीन दूना छः और भी माइनस छः करना है, तो दस से छः घटा लिए तो चार बच गया, तो फोर परसेंट लिखना है, क्योंकि सबके साइन ओवरऑल percentage में लिखना है, है ना। तो फाइनली चूंकि रिजल्ट प्लस में आया, क्वेश्चन क्या पूछा है, क्या प्रभाव पड़ेगा, ये नहीं दिया हुआ है उसमें कि कितनी वृद्धि होगी या कितनी कमी होगी। तो चूंकि रिजल्ट किस में आया, प्लस में आया, इसलिए आंसर के रूप में क्या देंगे, फोर परसेंट की वृद्धि, और यही माइनस में आता तो फोर परसेंट की कमी देते। क्लियर। आज हम लोग percentage डिफिनेशन के तहत छोटे से टॉपिक्स पे डिस्कस किए। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे। आप सभी से मेरा फिर रिक्वेस्ट है और आपसे उम्मीद है, पूरी उम्मीद है कि काइंडली हमारे वीडियो को आप अपने सर्किल में, अपने ग्रुप में, अपने फैमिली मेम्बर्स में, आज के ज़माना में सबके घर में, माना जाए कि सबके घर में एक से अधिक मोबाइल सेट होते हैं, तो काइंडली आपके घर में जितने भी मोबाइल सेट्स हैं, जो भी आपके सर्किल में हैं, उन सभी से मेरे वीडियो देखने के लिए प्रेरित करें। पढ़ाई से जुड़ा हुआ वीडियो है, यही फ़र्क है कि पढ़े हुए लोगों में भी पढ़ाई के प्रति उतना अब ललक नहीं रह गया है। वही अनसन वीडियो होता ना, इंटरटेनमेंट वाला वीडियो भरा होता तो शायद आप लोग बड़ी मज़े लेके देखते, लेकिन काइंडली इसे भी मज़ा ही मानिए। लाइफ सेटल करने का वीडियो है, ना कि लाइफ बर्बाद करने के लिए वीडियो है। इसलिए काइंडली अपने सर्किल में शेयर करें, लाइक करने के लिए प्रेरित करें और सब्सक्राइब करें। ठीक है, मिलते हैं हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.